अब यूरोपिय संग द्वारा भारत के व्यापार में अडचने डालना खुद यूरोप के लिए एक गंभीर समस्या बन गया है। भारत और यूरोप के 27 देशों के बीच व्यापार को कमजोर करने के इरादे से यूरोपिय संग ने जो कार्बन टैक्स लागू किया था उसने हाल के वर्षों में व्यापारिक संबंधों को काफी हद तक प्रभावित किया है। लेकिन अब यूरोप की यह नीती अधिक समय तक नहीं चलेगी क्योंकि भारत ने इसके खिलाफ सख्त कदम उठाने शुरू कर दिये हैं और यूरोपिय संग की पकड़ को कमजोर करने की दिशा में ठोस प्रयास कर रहा है। क्योंकि भारत ने यूरोपिय संग के इस कदम का कड़ा विरोध किया जिससे यूरोपिय संग को बड़ा जटका लगा है। यूरोप में तेल उत्पादों का निर्यात इतनी तेजी से बढ़ रहा है कि पिछले दो वर्षों के सभी रिकॉर्ड टूट गए हैं। और दुनिया भर में चल रही तनाव पूर्ण स्थिती के बीच यूरोप में भारत के तेल निर्यात के आंकडों ने सब को चौका दिया है। सवाल उठता है कि आखिर यूरोप की रिफाइनरियां क्यों बंद हो गई हैं और उन्हें भारत से ही तेल क्यों मंगवाना पड़ रहा है। अगर यूरोप के देश भारत पर इतने निर्भर हैं तो वे फिर भी भारत के खिलाफ कदम क्यों उठा रहे हैं। इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में सरल शब्दों में मिलेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले क्रिपया इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आपके लिए कुछ सेकंड का काम है लेकिन हमारी काफी मदद करता है। दरसल पिछले कुछ सालों से यूरोपियन यूनियन ने भारत पर कार्बन टैक्स के नाम पर स्टील, लोहे, सीमेंट और अन्य मेटल से बने उत्पादों पर खास इंपोर्ट ड्यूटी लगानी शुरू की है। लेकिन असली समस्या यह है कि यह इंपोर्ट ड्यूटी सभी देशों पर समान रूप से लागू नहीं होती। इसमें खास तोर पर भारत को निशाना बनाया गया है ताकि भारत से यूरोपिये देशों में होने वाला निर्यात प्रभावित हो और भारत की व्यापारिक कमजोर की जा सके। इतनी महंगी कीमत पर कोई भी खरीदार उन उत्पादों को खरीदने से कत्राएगा। इसका असली मकसद यही है कि भारत का निर्यात कम हो जाए। यूरोपियन यूनियन लगातार भारत के एक्सपोर्ट को किसी न किसी बहाने से कम करने की कोशिश में जुटा है। खास त इस पर आपत्ती जताई तो यूनियन ने जाँच की बात की। लेकिन समाधान की बजाए इसे 2026 से नए नियमों के तहत लागू करने की योजना बनाई जा रही है। इससे भारत के स्टील, सीमेंट और अन्य प्रोडक्ट्स का यूरोप में एक्सपोर्ट और भी मुश्कि हाल ही में खबरें आ रही हैं कि भारत के वित्त मंत्री ने यूरोपियन यूनियन द्वारा लगाए गए इस कारबन टैक्स को एक तरफा और अनुचित करार देते हुए उन्हें कड़ी फटकार लगाई है। इस आलोचना से यूरोपियन यूनियन को बड़ा जटका लगा है। अगर भारत इस पर चुप बैठा रहा तो भविष्य में इसका आर्थिक नुकसान भारत को जेलना पड़ सकता है। क्योंकि पिछले साल ही भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच हुआ कुल व्यापार काफी महत्वपूर्ण था और इस तरह के टैक्स से वह प्रभ भावित हो सकता है। पिछले साल भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच लगभग 137 बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ, जिसमें भारत ने करीब 61 बिलियन डॉलर के प्रोड़क्ट यूरोप से आयात किये। वहीं भारत ने यूरोप को 75 बिलियन डॉलर के उत्पाद न रियात किये, जिससे करीब 14 बिलियन डॉलर का व्यापारिक लाभ प्राप्त हुआ। भारत की अर्थ व्यवस्था पर पढ़ सकता है। यूरोप की मन्शा साफ है, वे भारत की तेजी से बढ़ती आर्थिक गति को धीमा करना चाहते हैं। आप इस खबर से यह समझ सकते हैं कि अधिकांश यूरोपिय रिफाइनरी बंध हो चुकी हैं, जिसके परिणाम स्वरूप भारत ही डीजल, पेट्रोल और जेट ओनेल की सप्लाई कर रहा है। यह सच है कि भारत यूरोपिय देशों को तेल की आपूर्ती अपने लाब के लिए कर रहा है। लेकिन एक महत्वपूर्ण तत्य यह भी है कि भारत उतना अधिक फायदा उठाने की कोशिश नहीं कर रहा है। वास्तव में हम यूरोपिय देशों को तेल उत्पाद सस्ते दामों पर उपलब्ध करा रहे हैं। हालांकि यूरोपिय देश इन सभी तत्यों के बावजूद भारत के महत्व को नहीं समझ रहे हैं। और इसके बजाए भारत के एक्सपोर्ट को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि भले ही जर्मनी, पोलैंड और इटली जैसे 27 देश अमीर माने जाते हैं। लेकिन वे इतने समरिध नहीं हैं कि यदि भारत ने उन्हें डीजल या पेट्रोल की आपूर्ती बंद कर दी, तो वे अन्य देशों से इसकी आपूर्ती कर सकें। दरसल, जब से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू हुआ है, तब से अमेरिका ने रूस पर कच्चे तेल के बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। साल 2022 से पहले, सभी यूरोपिये देशों ने कच्चा तेल रूस से ही खरीदा था। लेकिन अमेरिका द्वारा लगाये गए प्रतिबंधों के बाद इन देशों में रूस से कच्चा तेल खरीदने की हिम्मत नहीं रही। इस स्थिती में भारत एक मात्र ऐसा देश है जो प्रतिबंधों के बावजूद सीधे रुपये में रूस के साथ व्यापार कर रहा है और सस्ते दामों पर कच्चा तेल खरीद रहा है। कच्चे तेल की इस सस्ती आपूर्ती के चलते हम प्रति दिन 45 लाख बैरल कच्चा तेल रिफाइन करते हैं। हमारे देश की आवश्यक्ताओं के चलते 80 प्रतिशत तेल भारत में ही उपभोग किया जाता है। इसमें हम केवल 15 या 20 प्रतिशत क्लीन ओनायल ही अन्य देशों को निर्यात करते हैं। हालां कि पिछले महीने हमने एक नया रिकॉर्ड स्थापित किया है जब हमने अकेले 15 लाख बैरल कच्चा तेल प्रति दिन यूरोप को निर्यात किया। इस समय ओनायल प्रोडक्ट के बढ़ते निर्यात से हमारी आय तो बढ़ रही है। लेकिन हम सस्ते दामों पर यूरोप को कच्चा तेल देकर उनकी सहायता भी कर रहे हैं। खास कर जब उनकी रिफाइनरी पूरी तरह से बंद हो चुकी है। अब देखना यह है कि क्या यूरोपिय यूनियन भारत के विरोध के बाद कार्बन बॉर्डर टैक्स को हटाएगा या नहीं। अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल सके। ऐसे और ज्यानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन पर आल का चैन करना न भूलें। जय महाकाल, जय हिंद।